नमस्ते, कैसे हो आप सब? लिखना ज़रूर, पहले आप लिखिए कैसे हो आप सब, ठीक है। हर किसी ने जिसने ये reading पर क्लिक किया है कमेंट सेक्शन में तो पहले ये लिखो कि कैसे हो आप सब। ये एक डायलॉग नहीं है, मैं आपसे जेन्युइनली पूछ रही हूँ। मन भारी हो रहा है, सिर में दर्द हो रहा है, because ये टाइम ही ऐसा है। एनर्जीज आर हैवी, बहुत ज़्यादा लोड लेते हुए आप दिखाई दे रहे हो। तो इसलिए बताओ, ये मत बोलना कि ठीक हूँ मैम, ये बोलो कि आज क्या हुआ, कैसा महसूस हुआ। मुंह कड़वा कड़वा सा हो रहा है क्या? ऐसा लगता है कि एक तरीके से बॉडी का पर एनर्जीज का भी डिटॉक्स हो रहा है, ठीक है। ऐसा लगता है कि जो चीज़ आप करना चाहते हो ना, उसको करने से पहले बहुत ज़्यादा टेंशन हो रहा है। जो चीज़ आपके मन में आ रही है कि वो चीज़ आपको करनी है या फिर वो चीज़ काफ़ी टाइम से रुकी हुई है, आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा डिले हो रहे हैं, उन सब चीज़ों में और ज़्यादा डिले में दिखाई दे रहा है मुझे होते हुए। इस समय ना आप बहुत ज़्यादा दूसरों की नज़र से खुद को देख रहे हो। मुझे तो यही समझ नहीं आ रहा कि आप आप हो या आप दूसरे हैं। बताइए, कभी देखी है अपने बचपन की तस्वीर? कभी देखा है अपना चेहरा? कभी देखा है जिन्होंने आपको जन्म दिया उनका चेहरा? क्या उन्होंने आपको इस दिन के लिए बड़ा किया था कि आप सिर्फ यही सोचते रह जाओ कि दूसरे आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, दूसरे तो आए हैं अपनी ज़िंदगी जी के चले जाएंगे। लेकिन जब आप साठ साल के, अस्सी साल के, सत्तर साल के होगे और जब आप देखोगे, पीछे मुड़ के देखोगे कि कोई नहीं है उनमें से जो आपके बारे में सोच रहा था, वो तो आप ही थे जिसको अपने बारे में सोचना था। पिंक हार्ट बना दीजिए पूरे कमेंट सेक्शन में अगर आप इस बात से अग्री करते हो। मुझे लगता है ना कुछ टाइम से आपको ऐसा लगने लगा है कि अंदर ही अंदर से ना आपको कोई विन नहीं मिल रही है और आपस में आप चीज़ों को बहुत ज़्यादा जोड़ रहे हो, बहुत ज़्यादा ही कनेक्ट कर रहे हो, ज़रूरत से ज़्यादा ही कनेक्ट कर रहे हो। कहने का मतलब है बहुत ज़्यादा ही कनेक्ट कर रहे हो। मतलब क्या है इसका? मतलब ये है, कोई चीज़ हो रही है, किसी ने आपको धक्का दिया, किसी ने आपके साथ धोखा किया, उसको आप अपने पर्सन की एनर्जी के साथ क्यों जोड़ रहे हो? अपने आप को क्यों बुरा महसूस कर रहे हो? उसमें आप क्यों ये बता रहे हो, ये अपने आप को क्यों बता रहे हो कि आपने बहुत बुरा किया अपने पर्सन के साथ, ना आपके पास प्यार है, ना आपके पास कोई चीज़ है, तो आप तो लाइफ में एक तरीके से फेलियर हो। ऐसा क्यों सोच रहे हो? आप चीज़ों को कहाँ कहाँ की चीज़ें कहाँ लेके जा रहे हो? ऐसा लगता है जब आप एक बार अपसेट हो जाते हो ना किसी चीज़ से, तो सारी की सारी चीज़ें आपस में जोड़ देते हो और सब की सब चीज़ें आपस में जुड़कर कुछ और ही रूप ले लेती हैं।
है ना? ऐसा लग रहा है कि सभी की सभी चीज़ें ना आपके कंट्रोल में आ सकती हैं, सभी की सभी चीज़ें आपके काबू में आ सकती हैं, लेकिन हो क्या रहा है ना यहाँ पे, धीरे धीरे ना आपका ग्रिप छूटता जा रहा है। जैसे जैसे आप अपने बारे में बुरा सोचते जा रहे हो, आप ऐसा लग रहा है कि आप अपने आप को बहुत ज़्यादा वीक मानने लगे हो। आपको ऐसा लगता है कि ना आपके पास प्यार है। अब अगर मैं प्रैक्टिकली बात करूँ ना, आप में से बहुत कम लोग हैं, अगर उनको प्यार मिल भी गया तो वो उनके पास वापस जाएंगे। कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ, बताइए क्या जाना है आपको अपने प्यार के पास वापस? सोच समझ के उत्तर देना, या फिर सिर्फ मन में ख्याली पुलाव पका रहे हो। आपको भी पता है कि रियलिटी क्या है, आपको भी पता है कि आपको कितनी ठोकर लगी है, आपको भी बहुत अच्छी तरीके से पता है कि आपने अपने आप से कितने वादे किए हैं कि अब ये चीज़ नहीं करनी, अब इस चीज़ को नहीं दोहराना, अब इस चीज़ के बारे में नहीं सोचना। बावजूद उसके अगर आप उसी चीज़ों के बारे में सोच रहे हो या उन्हीं चीज़ों को करने के लिए ऐसे तड़प रहे हो, तो इसका मतलब मैं क्या समझूं कि जब तक आपको दस बार ठोकर ना मिल जाए, आपकी भी वही आदत हो गई है कि आप चीज़ों को दोहराते रहोगे, दोहराते रहोगे, दोहराते रहोगे। ऐसा लगता है कि आपको एक फाइनल ब्लो मिलने वाला है, फाइनल ब्लो, ब्लो या क्लू, कुछ भी आप कह लो, एक फाइनल क्लू मिलने वाला है इस पर्सन के लिए। आपके रिश्ते से रिलेटेड है ये, ठीक है। जो भी रीडिंग अब मैं रीडिंग में बताना चाह रही हूँ ना, वो चीज़ आप सुन के हैरान हो जाओगे। मुझे तो ऐसा लगता है कि ये जो पर्सन है ना, अभी तक आपके साथ जो थे ना, अब यहाँ पे बहुत बड़ी सच्चाई आने वाली है। किसी तरीके का बदला लेने के लिए ये पर्सन आपके पास आए थे। I don't know why. हो सकता है it may or may not resonate with you. हो सकता है कि आप इनके साथ किसी तरीके से जुड़े हो और आपको अंदाज़ा नहीं है, लेकिन ये पर्सन ना अपना कोई मतलब के मतलब निकालने आपके पास आए हैं। यहाँ से आगे मैं आपको साफ साफ बता देती हूँ, झूठा दिलासा लेके मुझे दे के मुझे क्या ही मिलेगा। मैं आपको साफ साफ बता देती हूँ, आपके पर्सन के दिल में जो खिचड़ी पक रही है, जो चीज़ें चल रही है, आप उसको सुनकर हैरान हो जाओगे। पर मैं आपके मुंह पे बोलती हूँ कि यहाँ पे इस रिलेशनशिप के फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है। बहुत बड़ा तूफान आपका इंतज़ार कर रहा है। यानी कि ऐसा लगता है कि आपने ना अभी तक सच से मुंह मोड़ रखा था, आपने सच से अपना चेहरा ढक रखा था, मतलब अपने कानों को ढक रखा था। आप सब कुछ जानते हुए भी इस टॉक्सिक पर्सन के लिए मरे जा रहे हो, मरे जा रहे हो, मरे जा रहे हो, अपने आप को सैबोटाज करे जा रहे हो। लेकिन यहाँ पे रियलिटी ये कहती है कि आप सच को जानते हुए भी उससे मुंह फेरने की कोशिश कर रहे हो। आप सच को जानते हुए भी ये चाहते हो कि ये पर्सन अचानक से बदल जाए और ये पर्सन आपके हो जाए।
ऐसा लगता है कि आप वो सपना बार बार देखते रहते हो कि एक बार ये आ गए, आप इनसे अलग नहीं हो पा रहे, क्योंकि एक धागा कनेक्टेड है, आपने सबकॉन्शियस माइंड में ही उनसे कनेक्शन बना रखा है। लेकिन क्या आप सच में पूछो कि एक्चुअल में जो जो आप चाहते हो कि आपकी लिस्ट में टिक लग रहा है? I know आप कहोगे कि कोई कनेक्शन बिल्कुल परमानेंट या फिर परफेक्ट नहीं होता, लेकिन इसका क्या जो आप रेड फ्लैग्स को भी देख के, मतलब वो चीज़ें जो अभी तक नहीं हुई है, जो एक बेयर मिनिमम है, जो चीज़ होनी चाहिए, उसको भी देखकर नज़रअंदाज कर रहे हो। बताओ, उसको भी देखकर अपने दिल से निकाल दे रहे हो, उन बातों पे भी गौर नहीं दे रहे हो जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उन बातों से भी नज़रें चुरा रहे हो जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उन बातों को नज़रअंदाज कर रहे हो जो आपके जहन में है, जिसकी वजह से ये कहीं ना कहीं सेपरेशन हुआ है। भला जब तक आपको पूरी क्लैरिटी नहीं मिलती आप किसी के लिए कैसे सेटल हो सकते हो। मैं आपकी पर्सन की एनर्जी पढ़ के आपको बता देती हूँ। देखो, I think I think there is total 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 probability कि आपके आसपास वाले जो आपसे बोल रहे हैं ना वो बिल्कुल सच है। The reason इस पर्सन ने आपको इस रिश्ते के बारे में बताने से किसी को मना किया है, the reason आपके पर्सन ने आपको उनकी फैमिली से दूर रखा है, the reason कि ये पर्सन आपसे नज़रें चुरा रहे हैं, इन सब का कारण ये है कि आपके पर्सन को ना इस समय काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रही है कम बैक करने में। इनको हमेशा डर रहता है कि किसी चीज़ को लेकर इनका पर्दाफाश ना हो जाए। इनके मन में, इनके जहन में हमेशा से मैं ये देख रही हूँ कि चीज़ों को ये अवॉइड करना चाहते हैं, ठीक है, चीज़ों को ये अवॉइड करना चाहते हैं क्योंकि इस समय ना ये चीज़ों को फेस नहीं करना चाहते। एक तरीके की इमेच्योरिटी मुझे दिखाई दे रही है जहाँ पे ये अपने आप को पूरी तरीके से खाली नहीं कर सकते, अपने आप को पूरी तरीके से आपके सामने खोल नहीं सकते। बस ये चाहते हैं कि जो अच्छी अच्छी बातें हैं ना आप उन पर फोकस करो, अच्छी अच्छी बातों पे कंसंट्रेट करो और पुरानी बातों को लाओ ही मत, क्योंकि पुरानी बात लाते ही ये पर्सन थर्रा उठते हैं। पुरानी बातों को वापस लाते ही आपके पर्सन को ऐसा लगता है हर चीज़ का जवाब आपको देना होगा, हर चीज़ का हिसाब आपको देना होगा। तो इसी वजह से ना उस कन्वर्जेशन को ये अवॉइड कर रहे हैं। क्या आपने इस पर्सन की एक चीज़ देखी है? मुझे लगता है कि ये पर्सन ना आपके सामने हो सकता है कि सोसाइटी के सामने, पूरी दुनिया के सामने भगवान हो, ठीक है, दुनिया के सामने ये बहुत ही एक विमल, मेल और फीमेल दोनों की बात हो रही है यहाँ पे, एक बहुत ही विमल, बहुत ही विनम्र, बहुत ही बड़े दिल वाला इंसान हो। लेकिन यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि जब जब ये इंसान अपने घर जाते हैं या जब जब ये इंसान अपने माता-पिता के साथ होते हैं तो ऐसा लग रहा है इनके व्यवहार में एक चेंज आता है। इनके व्यवहार में ऐसा लगता है कि ये पर्सन जैसे अंडरग्राउंड हो गए हों, ऐसा लगता है ये पर्सन जैसे कहीं चले गए हो, और ऐसा लगता है कि ये खुलकर अपने घर वालों के सामने इस रिश्ते को कबूल नहीं रहे हैं, ये एक तरीके से अवॉइड कर रहे हैं, ये बस आपको बार बार बोल रहे हैं, ओपन कमिटमेंट नहीं है। हो सकता है ये आपको बार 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 बस इस चीज़ की दुहाई दे रहे हैं कि मेरे साथ आगे तक चलो तो सही, मेरे साथ चीज़ें निभा के तो देखो, तब जाके तुम्हें पता चलेगा कि क्या सच है, क्या सही है, क्या गलत है। I feel like this person wants surety from you. हो सकता है इन्होंने आपको कभी बताया ना हो, पर ये भी ना एक तरीके की श्योरिटी है, जैसे इनके मन में ना कुछ आ, मतलब कैसे नहीं, कुछ कंडीशंस है कि ये चीज़ पूरी होगी तो ये चीज़ करूँगा या करूँगी, या ये चीज़ पूरी होगी तो शायद तब मानेंगे। हो सकता है कि ये आपके और करीब आना चाहते हो, इसी वजह से ये चीज़ें ला रहे हैं। हो सकता है कि वो चीज़ें इनके जहन में हो पर आपको बता नहीं रहे हो, ज़ुबान पर नहीं ला रहे हो, लेकिन इनडायरेक्टली वो चीज़ आपसे बोल रहे हो, मांग रहे हो। और जो शर्तें इनकी पूरी ना होना तो आप देखना इनके बर्ताव में बहुत चेंज आएगा। इनके बर्ताव, इनके दिल को ये लगता है कि शायद आप वो चीज़ उनको तब तक नहीं, मतलब इनके मन में ये आ रहा है, आपको एक तो पहचान गए हैं कि आप ऐसे वैसे पर्सन नहीं हो जो दो दो दिन का प्यार जता के चले जाओ, आपको पूरी पक्की चीज़ चाहिए। तो इनको ना कहीं ना कहीं खुद के इरादों पे भी मतलब शक है, मैं आपको सच बताऊं तो खुद के इरादों पे भी शक है। ऐसा नहीं है कि आपके साथ धांधलीबाजी करना चाहते, लेकिन एक तरीके से मैं सच बताऊं तो आपको लेकर ना ये कमिटमेंट देने से भी थोड़ा सा हिचकिचाते हैं। नॉट बिकॉज़ कि आपके अंदर कोई कमी है, दे जस्ट वांट, इस समय मैं आपको बता रही हूँ, उनकी एनर्जी पढ़ के बता रही हूँ, दे जस्ट वांट कि ये चीज़ मुझे मिल जाए, थोड़ा और आपके साथ पर्सनल होना चाह रहे हैं, आप समझ रहे होंगे। इससे पहले कि वो आपको घर पे लेकर जाएं, ये चीज़ उन्होंने सच में नहीं सोची। इनफैक्ट अगर मैं बताऊं कि ये चीज़ आपके सामने दिखा रहे हैं ना कि सच में नहीं सोची या फिर सच में की नहीं है, है ना, तो ऐसा लग रहा है कि ये बस आपके सामने दिखा रहे हैं ताकि आपको ऐसा ना लगे कि जो चीज़ आप चाह रहे हो, जो चीज़ आप इस पर्सन में ढूंढ रहे हो, वो चीज़ आपको दिखे ना। आपको अनश्योर नहीं करना चाह रहे, लेकिन आपके आड़ में, आपके बहाने ये आपकी दिल की बात जानना चाहते हैं, ये आपको परखना चाहते हैं। दूसरी चीज़, ये भी श्योरिटी ले रहे हैं इस चीज़ से, ठीक है ना, ये भी इस चीज़ से श्योरिटी ले रहे हैं। इनके दिल में भी चुभती है ये बात जब जब शायद आप इनके बहुत ज़्यादा क्लोज आने से मना कर देते हो, बिकॉज यू नीड टाइम. हर चीज़ का एक टाइम होता है और हर इंसान का एक कंफर्ट लेवल भी होता है। पर आपके पर्सन अगर इस बात, छोटी सी बात को लेके बैठ गए ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको सावधानी से सोचने की ज़रूरत है। इस रिश्ते के बारे में जो आप सोच रहे हो ना, जो आप ओवर थिंकिंग कर रहे हो, वो हमेशा ही गलत नहीं है। उसके बारे में आपको थोड़ा सा सोचना चाहिए। और इनकी करंट एनर्जी मैंने बता दी कि किसी एक चीज़ को लेके जो चीज़ इनकी पूरी नहीं हुई ना, उस चीज़ को लेकर ये डिले लगा रहे हैं। एक तरीके का गुस्सा, एक तरीके की ग्रजेस मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है।
अभी करंट रीडिंग कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग का लिंक है, देख के जाइएगा। कल आपके लिए डिटेल रीडिंग एक प्रस्तुत करूंगी। Thank you, God bless you, bye bye. Thirteen thirteen मेरे को दिख गया है, एंजल्स का शुक्रिया।